इस वीडियो में हम जो चैप्टर पढ़ेंगे उसका नाम है माई कंट्री माई कंट्री यानि मेरा मुल्क माई कंट्री चलें अब हम इसे रीट करेंगे यह जो नीचे कुछ जुमले दिये हुए है आपने भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करनी है और जब हम रीट कर लेंगे फिर मैं आपको साथ साथ समझाओंगी भी चलें अब आप यह बताईए सबसे पहले कि इस चैप्टर का क्या नाम है माई कंट्री माई कंट्री यानि मेरा मुल्क चलें आप हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं आपने भी मेरे साथ पढ़ना है माई कंट्री इस पाकिस्तान माई कंट्री इस पाकिस्तान I am a Pakistani I am a Pakistani My country is green My country is green it has many fields it has many fields it is a very beautiful country it is a very beautiful country we all must work hard for the progress of our country we all must work hard for the progress of our country we must pray for love and peace in Pakistan we must pray for love and peace in Pakistan we love our country very much we love our country very much my country is Pakistan my country is Pakistan my country is Pakistan Pakistani Pakistan की रहने वाले लोगों को क्या कहेंगे पाकिस्तानी I am a Pakistani यानि मैं एक पाकिस्तानी हूँ my country is green मेरा मुल्क सबस है अब यहां पर सबस का मतलब यह नहीं है कि गरीन ही है इसका मतलब यह है कि मेरा मुल्क बहुत सरसबस है यानि हरा भरा it has many fields और मेरे मुल्क में बहुत सारे खेत हैं fields किसे कहते हैं खेत को it has many fields यानि पाकिस्तान बहुत हरा भरा है और इसमें बहुत सारे खेत भी है it is a very beautiful country और पाकिस्तान एक बहुत ही खुबसूरत मुल्क है beautiful का क्या मतलब है खुबसूरत it is a very beautiful country यानि पाकिस्तान एक बहुत ही खुबसूरत मुल्क है we all must work hard for the progress of our country और हम सब को बहुत जादा hard work करना चाहिए या बहुत महनत करनी चाहिए ताके हमारा मुल्क progress कर सके या तरकी कर सके हमें क्या करना चाहिए बहुत hard work यहां पे work hard का क्या मतलब है कि बहुत जादा काम करना चाहिए बहुत जदा महनत करनी चाहिए ताके हमारा मुल्क यहां हमारी कंट्री प्राग्रिस करे या तरक्की करे PROGRESS का क्या मतलब है तरक्की WE MUST PRAY FOR LOVE AND PIECE IN PAKISTAN और हमें क्या करना चाहिए हमें दूआ करनी चाहिए पाकिसान में हमेशा महबत और अमन काइम रहे यानि लोग आपस में महबबत से रहे और जब जाहरे लोग आपस में महबबत से रहेंगे तो मुलक में अमन या पीस होगा तो हम क्या दुआ करते हैं? प्रे का मतलब है दुआ करना और हम किसकी दुआ करते हैं? लव की यानि महबबत की और peace यानि सकुन या अमन की in Pakistan We love our country very much और हमें अपनी country से या अपने मुल्क से बहुत ज़्यादा महबत है very much का मतलब है बहुत ज़्यादा और love यानि महबत या प्यार हमें अपनी country से बहुत ज़्यादा क्या है? महबत या प्यार चलें, अब हम एक बार फिर से read करते हैं, आपने भी अब मेरे साथ पढ़ना है, My country is Pakistan. I am a Pakistani. My country is green. It has many fields. It is a very beautiful country. We all must work hard for the progress of our country. We must pray for love and peace in Pakistan. We love our country very much. Is video mein hum ne kya sikhha? इस वीडियो में हमने जो चैप्टर पढ़ा है, उसका नाम है My country. और हमने उस चैप्टर को read किया, यानि हमने English reading सीखी. अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें, और साथ में फिर से इसे read करने की कोशिश कीजिए. इस तरह आपको बहुत जिल्द English reading आज आएगी.